नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EKAAKSH TUTORIALS पर। मैं हूं गौरव। इस वीडियो में हम भारत के इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। यह Part-6 है, अर्थात इससे पहले 5 वीडियो दिए जा चुके हैं EKAAKSH TUTORIALS पर आ, इतिहास से संबंधित, भारत के इतिहास से संबंधित। ठीक है दोस्तों, तो यह जो है सिक्स्थ वीडियो है आ, जो इतिहास की श्रृंखला EKAAKSH TUTORIALS पर चल रही है, उसका सिक्स्थ वीडियो है। इससे पहले 5 वीडियो दिए जा चुके हैं। और यदि किसी प्रश्न के आंसर में कोई गलती हो तो आप कमेंट बॉक्स में सही आंसर बता सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर कीजिए, EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कीजिए। और RO ARO 2021 की तैयारी के लिए, UPPCS prelims 2021 की तैयारी के लिए, महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करने के लिए आप EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल पर प्लेलिस्ट के माध्यम से वीडियोस उपलब्ध हैं, current affairs के, general studies के, history के, इंडियन पॉलिटी के और वन लाइनर टेस्ट भी EKAAKSH TUTORIALS पर कराया जाता है, जिससे आप अपनी वास्तविक तैयारी को परख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के वीडियो का पहला प्रश्न है, किस नदी के किनारे सर्वाधिक हड़प्पा कालीन पुरा स्थल प्राप्त हुए हैं? तो नदी का नाम बताना है। तो सरस्वती और घग्गर दोनों ही नदियों के किनारे जो है वो हड़प्पा कालीन पुरा स्थल सर्वाधिक मात्रा में प्राप्त हुए। यदि ऑप्शन में आ, इन दोनों में से किसी एक नदी का नाम दिया हो, प्रश्न के आ, जो है जो ऑप्शन दिए होते हैं, तो आप सरस्वती लगा सकते हैं। यदि घग्गर ऑप्शन हो तो आप घग्गर भी आंसर लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और आपको पता होना चाहिए कि जो हड़प्पा सभ्यता थी ये मुख्य रूप से एक नगरीय सभ्यता थी। ठीक है, यहाँ के लोगों का जो जीवन था वो नगरीय जीवन था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2, हड़प्पा काल में किस धातु का ज्ञान नहीं था? जो हड़प्पा काल के लोग थे उन्हें किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो उनको लोहे का ज्ञान नहीं था। ठीक है, चांदी, सोना, तांबा, कांसा इत्यादि जो अन्य धातुएं हैं उनकी जानकारी उनको थी, लेकिन लोहे की जानकारी नहीं थी। सिंधु सभ्यता में किस प्रकार की लिपि का प्रयोग किया जाता था? क्वेश्चन नंबर 3 है। तो जो लिपि थी सिंधु सभ्यता की वह भावचित्रात्मक लिपि थी। कैसी थी? भावचित्रात्मक, या ऑप्शन में चित्रात्मक, चित्रात्मक भी दिया हो सकता है केवल। ठीक है, चित्रात्मक लिपि का प्रयोग किया जाता था। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं हम।
क्वेश्चन नंबर फोर है, सिंधु घाटी सभ्यता के किस पुरास्थल से विकसित जल प्रबंधन व्यवस्था के प्रमाण प्राप्त हुए हैं? विकसित जल प्रबंधन व्यवस्था या उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था, ठीक है, तो इसके प्रमाण प्राप्त हुए धौलावीरा से। धौलावीरा कहाँ है? गुजरात के कच्छ जिले में है ये, ठीक है। और यदि धौलावीरा ऑप्शन ना हो तो मोहनजोदड़ो से भी जो है उन्नत जल व्यवस्था, उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। तो मोहनजोदड़ो भी आंसर लगाया जा सकता है यदि ऑप्शन में हो। क्वेश्चन नंबर फाइव, ऋग्वैदिक कालीन नदी सतलज को प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? तो इसको जाना जाता था शतुद्री नाम से, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए ऋग्वैदिक काल की जितनी भी नदियां हैं उनके जो आधुनिक नाम हैं और जो प्राचीन काल में उनको जिस नाम से जाना जाता था, ये सभी आपको याद होनी चाहिए। सतलज नदी हो, चिनाब नदी है, रावी नदी है, व्यास नदी है, झेलम नदी है। Okay, question number six, Mahatma Buddha ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? तो महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश दिए थे पाली भाषा में। किसमें? पाली भाषा में दिए थे। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन, राजा की उत्पत्ति का उल्लेख सर्वप्रथम किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? तो राजा की उत्पत्ति का जो उल्लेख है वो ऐतरेय ब्राह्मण से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है? ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ है ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, मौर्य काल में समाहर्ता के नाम से किस विभाग के अधिकारी को जाना जाता था? या इस तरह से प्रश्न पूछ सकते हैं कि समाहर्ता आ, किस आ, जो है विभाग से संबंधित अधिकारी था, ठीक है, या उसका क्या कार्य था, इस तरह से भी पूछ सकते हैं। तो इसका आंसर होगा राजस्व विभाग का अधिकारी था समाहर्ता, और इसका कार्य था जो कर होते थे उनको संग्रहित करना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, पुष्यमित्र शुंग द्वारा अश्वमेध यज्ञ कराने का उल्लेख किस अभिलेख में मिलता है या किस अभिलेख से प्राप्त होता है? तो इसका आंसर है अयोध्या अभिलेख, ठीक है। इसको धनदेव का अयोध्या अभिलेख भी कहा जाता है, ठीक है। तो इस अभिलेख में यह उल्लेख किया गया कि पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ कराए थे। कितने अश्वमेध यज्ञ कराए थे? दो अश्वमेध यज्ञ। क्वेश्चन नंबर टेन, अकबर द्वारा दास प्रथा का अंत किस वर्ष किया गया? तो अकबर द्वारा दास प्रथा का अंत किया गया था पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में, पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर इलेवन, देवराई का युद्ध कब व किनके मध्य हुआ? तो देवराई का युद्ध हुआ था दारा शिकोह और औरंगजेब के मध्य हुआ था, ठीक है। औरंगजेब का बड़ा भाई था दारा शिकोह, ठीक है। मुगल सम्राट शाहजहां का बड़ा पुत्र जो था वो दारा शिकोह था, ठीक है। तो इनके मध्य हुआ था यह युद्ध सोलह सौ उनसठ ईस्वी में। ओके, फ्रेंड्स, किसी प्रश्न के आंसर में कोई गलती हो तो आप कमेंट बॉक्स में सही आंसर जरूर बताएँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मोहम्मद गौरी द्वारा जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया गया था? तो मोहम्मद गौरी ने चंदावर के युद्ध में जयचंद को पराजित किया था। या इस तरह से पूछ सकते हैं कि चंदावर का युद्ध किनके मध्य हुआ था, तो आंसर होगा मोहम्मद गौरी और जयचंद के मध्य। ठीक है, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था यह युद्ध, चंदावर का युद्ध। अगला प्रश्न देखते हैं अब हम। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अमीरे कोही नामक विभाग की स्थापना किस शासक द्वारा की गई? तो इसकी स्थापना की गई थी मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। किसके द्वारा? मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बसीन की संधि कब व किन के मध्य हुई? तो बसीन की जो संधि थी वो हुई थी बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के बीच 1802 ईस्वी में। कब हुई थी? 1802 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, लॉर्ड कर्जन द्वारा 1902 ईस्वी में किसकी अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना की गई? इस प्रश्न को कई तरह से पूछा जा सकता है। इसको इस तरह से पूछ सकते हैं कि विश्वविद्यालय आयोग का अध्यक्ष कौन था, तो आंसर होगा थॉमस रैले। और इस प्रश्न का आंसर क्या है? थॉमस रैले, अर्थात थॉमस रैले की अध्यक्षता में लॉर्ड कर्जन द्वारा विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना की गई। या सुमेलित करने के लिए भी पूछ सकते हैं कि आयोग के नाम दिए होंगे और सामने उनका स्थापना का वर्ष दिया होगा, तो उस तरह के प्रश्न में भी पूछा जा सकते हैं इस तरह के प्रश्न। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 15 और क्वेश्चन नंबर 14 दोनों ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। ओके, किस अधिनियम द्वारा कंपनी की भारत में सभी व्यापारिक गतिविधियाँ समाप्त कर दी गई? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा 1833 ईस्वी का चार्टर एक्ट। 1833 ईस्वी का charter act. Okay, question number 17, Bharat में भू राजस्व की वसूली के लिए अंग्रेजों द्वारा रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कब व किसके द्वारा आरंभ की गई? तो यह आरंभ की गई थी सत्रह सौ बानवे ईस्वी में भारत में सर्वप्रथम। ठीक है, और किसके द्वारा आरंभ की गई थी ये सत्रह सौ बानवे ईस्वी में? कैप्टन रीड के द्वारा। कहाँ पर? मद्रास रेजिडेंसी में प्रारंभ हुई थी ये, बारह महल जिले में। ओके, क्वेश्चन नंबर 18, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध किन के मध्य हुआ था, यह भी प्रश्न में पूछा जा सकता है। तो यह हुआ था अंग्रेजों और टीपू सुल्तान के बीच। ओके, कब हुआ था यह भी पूछ सकते हैं क्वेश्चन में। तो यह हुआ था 1790 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था, सत्रह सौ बानवे ईस्वी में समाप्त हुआ था। और उस समय गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो क्वेश्चन का आंसर है लॉर्ड कॉर्नवालिस। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं अब हम।
क्वेश्चन नंबर 19, गुलामगिरी पुस्तक की रचना किसने की थी? तो गुलामगिरी पुस्तक के रचयिता कौन है? Mahatma Jyotiba Phule. Okay, question number 20, Bharat का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? सी राजगोपालाचारी। ओके, यदि पूछा जाए कि भारत का अंतिम वायसराय कौन था तो आंसर क्या होगा? Lord Mountbatten. Okay, question number 21 आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? यह बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसकी डेट आपको याद होनी चाहिए। तो यह आरंभ हुआ था 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को, 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को। तो फ्रेंड्स, इस तरह से ये आज के इस वीडियो के महत्वपूर्ण 21 प्रश्न पूरे हुए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो से लाभ होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कीजिए। किसी प्रश्न के आंसर में कोई गलती हो तो कमेंट बॉक्स में सही आंसर बताइए। और UPPSC द्वारा 2021 में आयोजित होने वाली RO ARO की परीक्षा की तैयारी के लिए, UPPSC प्रीलिम्स की तैयारी के लिए EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कीजिए। और UPSSSC द्वारा आयोजित होने वाली पीईटी की परीक्षा, जिसका कि पाठ्यक्रम जारी किया जा चुका है ऑफिशियल वेबसाइट पर UPSSSC की, उस पीईटी की परीक्षा की तैयारी के लिए भी आप EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यह वीडियो जो आज का है यह भी पीईटी की परीक्षा के दृष्टि से भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।